अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम।
सर मैं aslam बोल रहा हूँ, मैं आपको व्हाट्सएप में मैसेज किया था।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert। क्या सर ओबैद ताहिर मेरी वीडियो की कॉपी करते हैं? सबसे पहले मैं आप तमाम दोस्तों से सर ओबैद ताहिर से माफ़ी मांगता हूं इस बात को कहने के लिए। इस बात को मैंने क्यों कहा है, इसको जानने के लिए वीडियो को थोड़ा और भी आगे तक देखें। सबसे पहले हम एक वीडियो देख लेते हैं, उसके बाद अपनी बात कहेंगे।
और साथ साथ जब उनसे ये पूछा गया कि कतर में अब जो प्रोजेक्ट्स हैं आने वाले उसके बारे में क्या सूरत हाल है, तो प्राइम मिनिस्टर ने ये जवाब दिया।
اليوم اللي تحقق يعني مقارنة من إطلاق الرؤية التنويع الاقتصادي كهدف لا بأس به، ولكن احنا عندنا أيضا المرحلة الجاية احنا نعتبرها مرحلة تحول إن شاء الله.
प्राइम मिनिस्टर ये कह रहे थे कि अब जो कतर विजन 2030 की जो स्ट्रेटजी है, एक नेशनल स्ट्रेटजी है, उसका अगला मरहला अब हम शुरू करने वाले हैं।
يعني احنا نقول.
उसके बारे में दो महीनों में तकरीबन डिटेल्स आ जाएंगी और उम्मीद ये है कि इन दो महीनों के बाद जो प्रोजेक्ट्स हैं बहुत सारे वो आपको देखने को मिलेंगे और इंशाल्लाह बहुत सारी ऐसी चीज़ें सामने आएंगी कि जिससे आपको खुशी भी होगी और बहुत सारे लोगों की परेशानियां दूर भी होंगी।
दोस्तों, ये सर ओबैद ताहिर की वीडियो है जिसमें वो कतर नेशनल विज़न 2030 के बारे में बता रहे हैं और इसके लिए जो नया प्रोजेक्ट आने वाला है दो महीना के अंदर में, इसके बारे में बात कर रहे हैं। इस वीडियो को उन्होंने आज यानी कि 16 अप्रैल को शेयर किया है। यहाँ आप स्क्रीन पर डेट और टाइम भी देख सकते हैं जो मैंने स्क्रीनशॉट लिया हुआ है। जबकि इसी वीडियो को और इसी अपडेट को मैंने परसों यानी 14 अप्रैल आज से दो दिन पहले बता दिया था। आप चाहें तो इस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक आप लोगों को यहां पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो जिस अपडेट को मैंने दो दिन पहले शेयर किया था, उसी सेम अपडेट को सर ओबैद ताहिर दो दिन के बाद में शेयर कर रहे हैं। तो क्या इसका मतलब ये बनता है कि सर ओबैद ताहिर मेरी वीडियो की कॉपी कर रहे हैं? आप में से कुछ लोगों के हिसाब से ऐसे ही होना चाहिए, लेकिन मेरे हिसाब से ऐसी कोई बात नहीं है। उनको कहीं से कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो के बनाने का मकसद सिर्फ इतना है कि आप में से कुछ लोग जो कि हेटर किस्म के हैं, उन लोगों को सिर्फ इतना समझाना है कि कोई आदमी अगर बाद में वीडियो बनाता है, कोई आदमी अगर बाद में कोई अपडेट शेयर करता है, तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि वो किसी दूसरी जगह से कॉपी करके वीडियो बनाता है, अपडेट को शेयर करता है, बल्कि जिसको जिस टाइम मिलता है वो अपने टाइम के हिसाब से वीडियो बनाता है। कुछ हेटर किस्म के लोग हैं जो कि मेरी वीडियो के नीचे में कमेंट करते रहते हैं कि आप सर ओबैद ताहिर की कॉपी करते हो, उसके न्यूज़ को चोरी करते हो। तो इस वीडियो को मैंने ऐसे लोगों को समझाने के लिए बनाया है कि जिसको जैसा मौका मिलता है वो इसी हिसाब से अपना काम करता है। जिस अपडेट को मैंने दो दिन पहले शेयर कर दिया था, उसी अपडेट को सर ओबैद ताहिर दो दिन के बाद में शेयर करते हैं। इसका मतलब यह नहीं हुआ कि सर ओबैद ताहिर मेरी वीडियो का कॉपी करते हैं, या मैं ही अगर किसी वीडियो को बाद में बनाऊं तो इसका मतलब यह नहीं हुआ कि मैं किसी से कॉपी करके वीडियो बनाता हूं। मैं वीडियो बनाने के लिए कतर का जो अरबिक न्यूज़पेपर उसका स्टडी करता हूं, तशफ़ी होने के बाद ही वीडियो बनाता हूं। आज आप जो वीडियो देख रहे हैं इस तरह की वीडियो अब मैं दोबारा कभी नहीं बनाऊंगा। वैसे मुझे ज़ाती तौर पर इन हेटर किस्म के लोगों से कोई भी तकलीफ़ या दुश्मनी नहीं है। वो अपना काम कर रहे हैं, मैं अपना काम कर रहा हूँ। मैं कभी भी ऐसे लोगों को हार्ड वर्ड में रिप्लाई नहीं करता हूँ। कभी भी मैं इन लोगों को तुम नहीं बोलता हूँ, बल्कि हमेशा इन लोगों को आपसे रिप्लाई करता हूँ। आखिर में सर ओबैद ताहिर से एक बार फिर से माजरत चाहता हूँ इस तरह का टाइटल रखने के लिए। वैसे सर ओबैद ताहिर बड़े अच्छे इंसान हैं। 2020 में उनसे एक बार बातचीत हुई थी, तो बातचीत करके उनसे बड़ी खुशी हुई थी कि वो बड़े अच्छे दिल के इंसान हैं। सर अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, हो सकता है कि आपको याद ना हो, लेकिन मुझे याद है आपसे जो बातचीत हुई थी मैंने उसको रिकॉर्डिंग करके भी रखा है।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम।
सर मैं ये असलम बोल रहा हूँ। मैं आपको व्हाट्सएप में मैसेज किया था, आपकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया, इसलिए फ़ोन कर रहा हूँ। फ़ोन फ़ोन करने के लिए बहुत बहुत आपसे।
मेरे भाई मुझे एक्चुअली पता नहीं है कि ये सब कैसे होता है और मुझे ये भी नहीं पता था कि ये सब क्या हो रहा है।
बहुत देर तक आपसे बातचीत हुई थी और काफ़ी अच्छा लगा था। अब कोई यहाँ पर सर ओबैद ताहिर का मोबाइल नंबर न मांगने लगे, क्योंकि ये तीन साल पहले की बात है। इस बीच में मैं अपना मोबाइल भी चेंज कर चुका हूँ और उनका नंबर मुझे याद नहीं है।